vah Delhi chala gaya hai। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में translate करते हैं। दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में गया है, तो जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ या है करके आता है, मतलब कार्य कर लिया है या कार्य हो चुका है करके आता है, तो ऐसे सेंटेंस present perfect tense का सेंटेंस होता है। यहाँ पे आप ध्यान देना कि यदि सेंटेंस में है नहीं रहता तो ये सेंटेंस की इंग्लिश अलग होती, पास्ट टेंस का सेंटेंस होता, लेकिन इसमें है है तो ये प्रेजेंट परफेक्ट का अफर्मेटिव है। तो पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट वर्ब की इंग्लिश ही, फिर हम लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब ही के साथ हैज लगता है, फिर हम लिखेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब इसमें चला गया है यानी कि जाना का इंग्लिश लिखना है, जाना को इंग्लिश में गो कहते हैं, गो का थर्ड फॉर्म होता है गॉन। फिर हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट, लेकिन इस सेंटेंस में कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है। हर सेंटेंस में ऑब्जेक्ट हो ये ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे एक स्थान का नाम है, एक शहर का नाम है, यानी कि एडवर्बियल है। ऑब्जेक्ट हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट हो सकता है, एडवर्बियल हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए कोई भी स्थान है यानी कि एक शहर का नाम है, शहर है दिल्ली यानी कि to Delhi. He has gone to Delhi, vah Delhi chala gaya hai। इस सेंटेंस का इंग्लिश है he has gone to Delhi, he has gone to Delhi. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hinditoenglishtranslation के नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे और भी सेंटेंसेस का इंग्लिश translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं। Thanks for watching.